सुशान्थ के दोस्स सिधार्थ पिठानी सुशान्थ के हाउस कीपर और कुक नीरच सुशान्थ के करमचारी दिपेश सावन इन तीनों कड़ियों की मदद से देश की सबसे बड़ी चांच एजनसी सुशान्थ केस की तह तक पहुचने की कोशिश में लगी है सिधार्थ पिठानी, नीरच और दिपेश सावन वो लोग हैं जो 14 जून को सुशान्थ के फ्लैट में ही मौजूद थे शायद यही वज़ा है कि CBI की टीम का शिकंजा सबसे पहले सिधार्थ और नीरच मरकसा पूचताच हुई लेकिन जब 40 घंटे के भीतर दोनों के बयानों में अंतर आ गए तो जाच एजनसी ने दोनों को एक साथ बिठाया साथ में दिपेश सावंत को भी शामिल किया और फिर तीनों से एक साथ सवाल जवाब किये गए मुंबई में DRDO गेस्ट हाउस में सिधार्थ दिपेश और नीरच से ताबर तोड़ पूचताच के बाद CBI की टीम फोरिंसिक एक्सपोर्ट और डॉक्टरों को लेकर सुशांत के बांदरा वाले घर पर पहुँची और क्राइम सीन को दोबारा रिक्रियेट करने की कोशिश हुई CBI की टीम एक बार फिर सुशांत के फ्लेट पर पहुची है आप देख पार है यहाँ पर पहुची हुई है और साथ में नीरच कुक जो सुशांत का कुक था दिपेश शावन और सिधार पिठानी को लेकर पहुची है यहाँ पर जाहिर सी बात है कल भी पूच्ताच हुई थी कल भी क्राइम सीन को रिक्रियेट किया गया था लेकिन बयानों में जब विरोधा भास पाया गया उसके बास से एक बार फिल यहाँ पर जो सी बी आई की टीम है वो जो नीरच है कुक उसको लेकर जो दिपेश शावन थे उसको लेकर सिधार प एहम सवालों के जवाब के लिए बुलाया जा सकता है इस मामले की सबसे एहम किरदार रिया है सी बी आई ने जो एफ आयार धर्श की है उसमें रिया मुख्य आरोपी भी है रिया पर पंद्रह करोड की हेरा फेरी और सुशान्त को उकसाने का आरोप है केस से जुड़े सवाल और मामले में आ रहे हैं नए पेज को देखकर अब मामला सुसाइट से बदल कर घिनवनी साजिश की और मुर्ता दिख रहा है लहाजा रिया समेच सारी कड़ियों से पूछताच से बेहत एहम खुला से हो सकते हैं उधर CBI सुशान्त के कमरे का ताला तोडने वाले मुहमद रफी से भी पूछताच की तैयारी कर रही है आज तक पर पहले ही रफी काफे खुलासा कर चुका है कि कैसे सुशान्त के घर में मौजूद लोग पूरी तरह रिलाक्स थे जैसे ऐसे वक्त बीत रहा है सुशान्त केस में कई नए खुलासे हो रहे हैं सुशान्त की पड़ोसी महिला ने बताया कि 13 जून की रात सुशान्त के घर की लाइट आम दिनों के मुकाबले पहले ही बंद हो गई थी मेरा करें की रात को इस बिल्लिंग में जुचार है ने सुशान्त की तरह से बंद हम ऐसे वान गई थी कि जिए एक घशी की लाइट अन थी और सभी भी खामेशन कभी ऐसे उसकी लाइट पर जागता था नहींद जाता था सीबियाई के सामने धेरो चुरोतियां हैं लेकिन जब तक रिया पर शिकंजा नहीं कसेगा तब तक उन्चिरोतियों से पार पाना मुश्किल है सीबियाई की तेज तरार अधिकारियों को भी ये पता है लेहाजा रिया को सच उगलना ही होगा आज या कल आज तक विरो